तो मैं आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आज बताने वाला हूँ इस शो के माध्यम से, इस शो के ज़रिए आप लोगों के साथ मैं कुछ अच्छी चीज़ें शेयर करने वाला हूँ। सबसे इम्पॉर्टेंट जो आजकल आप लोगों ने सुना होगा वो है कि video marketing बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। video marketing बढ़ने के कारण काफ़ी लोग वीडियोस बनाने लग गए हैं और काफ़ी लोग सोचने लग गए हैं कि वीडियोस बनाने चाहिए, राइट। आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी कुछ वीडियोस बनाना शुरू किए हैं या वीडियोस बनाना चाहते हैं या ऑलरेडी वीडियोस बना रहे हैं? मतलब आप में से कोई भी जो वीडियो में किसी भी लेवल पे अगर एंगेज हो गए हैं, किसी भी लेवल पे अगर वीडियो के साथ एंगेज हो गए हैं या वीडियो इनिशिएट कर दिए, तो वो कमेंट में यस लिख सकते हैं, यस लिख सकते हैं या थम्स अप डाल सकते हैं। अगर आप वीडियोस बनाने लग गए हैं या बना रहे हैं या बनाने के बारे में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट के साथ सोच रहे हैं कि मुझे वीडियोस पे काम करना चाहिए, अगर ऐसा कोई है तो आप प्लीज़ कमेंट में यस यस लिख के शो कर सकते हैं कि sir I am very much interested in videos and all. क्योंकि हम सभी देख रहे हैं कि आजकल वीडियोस का बहुत ज़्यादा ट्रेंड आ गया है और सोशल मीडिया पे सभी जगह वीडियोस बहुत ज़्यादा चलने लग गए हैं। Hello Niranjan, hello Kalpesh, hello Jash. Okay Sumant is thinking about video and video marketing. Niranjan भी सोच रहे हैं कि वीडियोस बनाने चाहिए। ओके एंड जश, आपका क्या ख्याल है? आप तो ऑलरेडी video marketing, video editing में हैं, वीडियो वगैरह वीडियोग्राफी भी आप करते हैं, तो आपका क्या प्लानिंग चल रहा है कि सोशल मीडिया पे या डिजिटल मार्केटिंग में किस तरीके से आप वीडियोस को लेके आने वाले हैं? Okay, I want to create my YouTube channel. Ajay, very good, बहुत अच्छे थॉट्स हैं। यूट्यूब चैनल बिल्कुल बनाना चाहिए। मैं आपको अपनी यूट्यूब चैनल की अभी तक की जो स्टोरी है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। Okay, Siddharth Maurya, he is very much interested. Jash already video बना रहे हैं। विपुल यादव भी वीडियोस बनाने में इंटरेस्टेड हैं। Nishant Verma, he is also very much interested. Hello Nishant, hi. I think इनने हाई बोला है, यस नहीं बोला है। ठीक है, तो मैं सबसे पहले आपके साथ कुछ फैक्ट्स शेयर करता हूँ कि वीडियोस किस किस तरीके से पॉपुलर हो गए हैं आज के समय में और क्या अलग अलग जो सर्वे हैं, अलग अलग जो स्टडीज़ हैं वो क्या कहती हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि बाय 2021, मतलब इस साल के एंड तक, video will represent 80% of all internet traffic. अभी भी मतलब video will represent 80% of all internet traffic. अगर आप अभी खुद को ऑब्जर्व करें, आप दिन भर देखें कि जो भी आप कंटेंट कंज्यूम करते हैं अपने मोबाइल पे या अपने पीसी पे, आप एक्सपीरियंस करेंगे कि उसमें से अधिकतर कंटेंट जो है आप वीडियो वाला ही कंज्यूम कर रहे हैं।
है ना। आप में से आप अगर खुद ही आज के दिन का भी अगर आप सोचो, मैं अगर अपना खुद का आज के दिन का सोचता हूँ कि मैंने आज दिन भर में जितना भी मोबाइल चलाया है, जितना भी इंटरनेट चलाया, तो वो जो कंटेंट का फॉर्मेट था वो टेक्स्ट था या वीडियो था। तो मैं खुद भी मैं तो खैर बहुत ज़्यादा वीडियो कंज्यूम करता हूँ, मैं कहूँगा कि मैं 90% से ज़्यादा वीडियो कंज्यूम करता हूँ। तो आजकल जो है वीडियो का कंजप्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। एक और फैक्ट मैं बताना चाहूँगा कि people watch an average of 16 hours online video per week. हर हफ्ते लोग 16 घंटे से ज़्यादा वीडियोस देख रहे हैं ऑनलाइन, फिर चाहे वो नेटफ्लिक्स हो, हॉटस्टार हो, या किसी और सीरीज़ को देख रहे हो, या मूवीज़ देख रहे हो, या ऑनलाइन वीडियोस देख रहे हो, या ट्विटर चला रहे हो, या इंस्टाग्राम चला रहे हो, या रील्स देख रहे हैं। बहुत सारे अलग अलग तरीके से लोग एक्चुअली वीडियोस बहुत ज़्यादा देख रहे हैं, ठीक है। 85% of all internet users in US watch online video content on their devices. और जो अगर हम इस तरह की बात करें कि भाई आपका पर्सनल डिवाइस यानी कि आपका जो मोबाइल है, आप अपने मोबाइल पे सबसे ज़्यादा कौन सा कंटेंट या कौन सा फॉर्मेट ऑफ कंटेंट कंज्यूम करते हैं, तो आप देखेंगे कि सबसे ज़्यादा आप जो है वीडियो कंज्यूम कर रहे हैं। Okay Niranjan, I am fine. Kalpesh, my 5 YouTube channel run. अच्छा, आपके 5 यूट्यूब चैनल हैं, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। इसके अलावा people pay attention to video content but they skim और multitask with written content और पॉडकास्ट। अब देखिए, आप लोगों को पता होगा कि एक रिटन कंटेंट में हम जिसकी ब्लॉग की बात करते हैं, ब्लॉग्स होते हैं, वेबसाइट पे जो लिखा होता है वो सब होता है, ठीक है। एक दूसरा कंटेंट होता है जो होता है पॉडकास्ट। पॉडकास्ट भी काफ़ी अच्छा कंटेंट होता है, एक अच्छा माध्यम होता है किसी के पास अपनी बातें पहुंचाने का अपनी आवाज़ के थ्रू। लेकिन ये दोनों ब्लॉग्स और आपका जो पॉडकास्ट है, इन दोनों चीज़ों में लोगों का अटेंशन ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट होता है कंपेयर टू वीडियो। अगर कोई बंदा वीडियो देख रहा है तो वो वीडियो ज़्यादा अटेंशन के साथ देखता है कंपेयर टू वो जब वो रीड कर रहा है या वो जब सुन रहा है। जब आप सुन रहे हो तब भी आप थोड़ा डिस्ट्रैक्ट होते हो, जब आप रीड कर रहे हो तब भी आप थोड़ा डिस्ट्रैक्ट होते हो, लेकिन जब आप वीडियो देख रहे हो तब आप बहुत कम डिस्ट्रैक्ट होते हो कंपेयर टू ये दोनों ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो। जोगेंद्र मसराम ने पूछा है कि सर आप डिजिटल मार्केटिंग से कितना कमा लेते हैं? तो जोगेंद्र जी ऐसा है कि फ़िलहाल घर चल जाता है और अच्छे से चल रहा है, और मैं आपको बताऊंगा कि इसके थ्रू सिखा सिखा के मेरे कई स्टूडेंट्स का भी घर काफ़ी अच्छे से चलने लगा है। अभी यहाँ पे ही अगर कुछ लोग ज्वाइन होंगे तो मैं उन्हीं से पूछूंगा कि उन लोगों का घर कैसा चल रहा है, कैसा कमा रहे हैं। We are doing well, अच्छा चल रहा है सब। Next है people spend an average 2.6 times more time on pages with the video than without. अगर हम वेबसाइट के पेजेस की बात करें तो लोग 2.5 गुना से ज़्यादा समय उन पेजेस पे स्पेंड करते हैं जिन पेजेस में टेक्स्ट के बीच में या ब्लॉग्स के बीच में कहीं वीडियो लिखा होता है। तो इस तरीके से ओवरऑल हम समझ सकते हैं कि वीडियो का कंजप्शन जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया, वीडियो का कंजप्शन जो है और वीडियो का अटेंशन भी बहुत ज़्यादा मिलने लगा।
इसके अलावा अगर मैं आपको आपके साथ शेयर करूं कि कौन कौन से टाइप के वीडियोज़ हैं, मतलब वीडियो में भी किस किस कैटेगरी के वीडियोज़ होते हैं, तो हम कुछ कैटेगरीज के आपसे बात कर लेते हैं। देखिए बेसिकली कैटेगरीज होती हैं, एक्सप्लेनर वीडियो होते हैं, सोशल मीडिया वीडियोज़ होते हैं, प्रोडक्ट डेमोज होते हैं। प्रोडक्ट डेमो यानी किसी प्रोडक्ट के बारे में एक्सप्लेनेशन देना कि वो प्रोडक्ट कैसे काम करता है, जैसे कि वैक्यूम क्लीनर कैसे काम करता है, तो वो प्रोडक्ट डेमो वाले वीडियो कैटेगरी में आएगा, ठीक है। यूज़र जनरेटेड कंटेंट या जिसे हम यूजीसी भी कहते हैं। यूज़र जनरेटेड कंटेंट क्या होता है दोस्तों, जैसे कि मैं अगर ओप्पो का मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, और अगर मैं ओप्पो के मोबाइल से फ़ोटो खींच के इंस्टाग्राम पर डालता हूँ और उसमें अगर हैशटैग में मैं ओप्पो लिखता हूँ, है ना, या मेरी फ़ोटो के बीच में नीचे कहीं लिखा आता है ओप्पो, तो एक्चुअली ब्रांडिंग किसकी हो रही है, ओप्पो की, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, यूज़र जनरेटेड कंटेंट। मतलब मैं उसका यूज़र हूँ लेकिन कंपनी कौन है, ओप्पो, और उसके लिए अगर मैंने कंटेंट जनरेट किया तो that is user generated content. इसी तरीके से कस्टमर वीडियोस होते हैं, यानी कि टेस्टिमोनियल्स या कोई कस्टमर अपना कैसा एक्सपीरियंस शेयर करता है, वो सारे कैटेगरी वाले वीडियो भी होते हैं। एक स्टडी की अगर हम बात करें कि मोस्टली कौन सी कैटेगरी के वीडियो कितना परसेंट लगभग अलग अलग बिजनेसेस यूज़ कर रहे हैं मार्केट में, जो अलग अलग कैटेगरी के जो वीडियोस होते हैं, जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया अभी, जैसे explainer video, social media video explainer के अलावा आपका कस्टमर वीडियोस होता है, यूजर जनरेटेड वीडियो होते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि वेबिनार्स 55% जो बिजनेसेस हैं वो वेबिनार्स का यूज़ करते हैं, है ना। अगर और दूसरी बात करूं कि प्रोडक्ट वीडियोस जो होते हैं 47% प्रोडक्ट वीडियोस का यूज़ हो रहा है इंडस्ट्री में। 31% लाइव स्ट्रीम्स, मतलब जो अभी हम जो देख रहे हैं ये लाइव स्ट्रीम वीडियो में आता है, ये 31%, इसका रेशियो थोड़ा सा कम है। डेमो वीडियोस काफ़ी यूज़ होते हैं, 52% डेमो वीडियोस यूज़ होते हैं, customer videos 41%, cultural videos 25%, how to videos, जैसे कि आप अगर मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके देखेंगे, अगर आपको यूट्यूब चैनल का नाम ना पता हो तो आपको केवल टाइप करना है Abhishek Singh Thakur. आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके देखेंगे तो आपको वहाँ पे बहुत सारे how to videos मिलेंगे, यानी कि इस चीज़ को कैसे करें, उस चीज़ को कैसे करें, how to this, how to that, इस तरीके के जो how to videos होते हैं। फिर एक्सप्लेनर वीडियोस होते हैं, thought leadership 32%, social media videos 51%, इस तरीके से अलग अलग इंडस्ट्री के हिसाब से अलग अलग पोर्शन ऑफ वीडियो कैटेगरी का यूज़ हो रहा है। तो आप जिस भी इंडस्ट्री में काम करते हैं उस इंडस्ट्री के हिसाब से उतना वीडियो का एनालिसिस आप कर सकते हैं या उतना वीडियो कंटेंट आप जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे ओके, अच्छा, इस दौरान अगर आपके मन में कोई भी सवाल अगर आता है तो आप कमेंट में आपके सवाल वगैरह लिखते जाइएगा, ठीक है। ये सेशन जिस तरीके से एंडिंग की ओर जाएगा वैसे ही हम उन सवालों को लेके भी कुछ डिस्कशन हम यहाँ पे कर लेंगे। तो इसके आगे मैं दोस्तों आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि एक स्टडी ये कहती है कि 55% जो लोग गूगल पे किसी भी प्रोडक्ट को देखते हैं, वो 55% जितने भी लोगों ने प्रोडक्ट को देखा गूगल पे या कहीं ऑनलाइन प्रोडक्ट को देखा, उसके बाद 55% लोग जो हैं उस प्रोडक्ट के बारे में वीडियोस को देखते हैं। मतलब अभी खरीदा नहीं है, अभी सिर्फ प्रोडक्ट को देखा वेबसाइट पे, फिर उसके बारे में उससे रिलेटेड वीडियोस को देखेंगे कि यूट्यूब पे जाके देखेंगे कि वो वीडियो के वो प्रोडक्ट कैसे काम करता है। फॉर एग्जांपल हम अगर बात करें मोबाइल्स की, मोबाइल्स का आप जब भी कोई मोबाइल लेने जाते हैं तो लेने से पहले मैं आपको इतना एश्योरेंस दे सकता हूँ कि 90 to 95% आप लोग उस मोबाइल का पहले वीडियो देखते हैं यूट्यूब पे, ठीक है। फिर वीडियो देखने के बाद आप उस मोबाइल के रिव्यूज़ देखते हैं यूट्यूब पे, ठीक है, वो किस तरीके से काम करता है, उसका कैमरा कंपैरिजन देखते हैं, उसके बाद आप कहीं जाके डिसीजन लेते हैं। अब आप अगर इसको मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो यहाँ पे उस मोबाइल का वीडियो कितना इंपॉर्टेंट था। अगर वो मोबाइल का वीडियो अगर उस समय एग्जिस्ट नहीं करता तो शायद आप उस मोबाइल को खरीदने का डिसीजन नहीं ले पाते, या इसका वाइस वर्सा उसके बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल थे इसलिए आप उस मोबाइल को स्ट्रांगली खरीद पाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ट्रस्ट बिल्ट होता है। एक तीन रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो लोग वीडियोस देखते हैं किसी भी प्रोडक्ट के बाद, उसका एक कारण ये होता है कि वो खरीदें या ना खरीदें इसलिए वो देखते हैं। फिर उनके मन में अगर कोई कन्फ्यूजन चल रहा है किसी प्रोडक्ट को लेके तो उस कन्फ्यूजन को क्लियर करने के लिए भी वो उस प्रोडक्ट से रिलेटेड वीडियोस को देखते हैं। उसके अलावा ट्रस्ट करने के लिए कंपनी के ऊपर कोई उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, क्रेडिबिलिटी कैसी है, ट्रस्ट, ठीक है, रिव्यूज़ कैसे हैं, लोगों का एक्सपीरियंस कैसा है, कितना चला कोई भी प्रोडक्ट या उसके क्या रिव्यूज़ आए, ठीक है, ये सब जानने के लिए भी लोग जो है वीडियोस को काफ़ी देखते हैं। इधर एक क्वेश्चन आ रहा है सुमंत कुमार का कि फेसबुक एड्स के लिए फेसबुक बिजनेस अकाउंट बनाए या नॉर्मल एड्स से एड्स चलाना चाहिए। देखो, अगर आपका ऑलरेडी फेसबुक एड्स मैनेजर बन गया है, अगर आपका ऑलरेडी फेसबुक एड्स मैनेजर बन गया है और उस पर आपने पहले कभी कोई पैसे डाल दिए हैं तो अब आपको नॉर्मल फेसबुक एड्स मैनेजर से ही अपना ऐड चलाना पड़ेगा, या तो फिर आपको नया बिजनेस मैनेजर बना के, नया पेज बना के, नया एड्स अकाउंट बना के आप वहाँ से ऐड चला सकते हैं। लेकिन ये वाला जो ऑलरेडी एड्स मैनेजर बना हुआ है ये आपका बिजनेस मैनेजर में अब नहीं जाके कनेक्ट हो पाएगा, ठीक है। अगर नहीं बना होगा उसी केस में बिजनेस मैनेजर में एड्स मैनेजर आपका कनेक्ट होगा, अगर बन चुका है तो वो कनेक्ट नहीं होगा। ओके, मैं आपके साथ कुछ डिस्कशन करता हूँ कि भाई हमने कुछ फैक्ट्स देखे अभी वीडियोस के, हमने देखा कि लोग किन कारणों से वीडियोस को देखते हैं, ठीक है, हमने देखा कि लोग कितना कंज्यूम कर रहे हैं वीडियोस को, ठीक है। अभी हम देखते हैं कि भाई कितना बेनिफिट है वीडियो का। तो बेनिफिट्स मैंने आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे ढूंढे हैं कि भाई ये बहुत सारे स्ट्रॉन्ग और स्पेशल बेनिफिट्स हैं जिसका हम लाभ उठा सकते हैं अगर हम video marketing करते हैं या वीडियो कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं।
सबसे पहली बात दोस्तों, 90% लोग ऐसे होते हैं जो वीडियोस को देखना पसंद करते हैं। अगर आप भी अपने चारों तरफ लोगों को देखेंगे, आपके छोटे भाई बहन, बड़े भाई बहन, पेरेंट्स या किसी भी एज ग्रुप को अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि पीपल लव वॉचिंग वीडियोस, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है, ये बहुत आसान हो जाता है लोगों को वीडियो के कंटेंट के थ्रू लोगों से कनेक्ट हो पाना। फिर उसके अलावा दोस्तों ऐसा है कि video build authority and trust, people don't buy from the company they don't trust. मतलब जिस कंपनी पे लोगों को ट्रस्ट नहीं होता उधर से वो कुछ नहीं खरीदते। लेकिन अब ये ट्रस्ट गेन कैसे किया जाए, तो आप देखो दाग अच्छे होते हैं, सर्फ एक्सेल का ऐड था, कितना फेमस है। जब आप किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा बार देखते हो, उसके बहुत सारे वीडियोस देखते हो, उसकी बहुत सारी ब्रांडिंग देखते हो, तो आप उस पर ट्रस्ट करने लग जाते हो। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपने उसका इस्तेमाल ही किया हो, बिना इस्तेमाल के भी जब बहुत ज़्यादा फेमिलियरिटी आ जाती है तो भी हम चीज़ों पर ट्रस्ट करने लग जाते हैं। उसके अलावा जो है वीडियोस जो है कनेक्शन बनाने में बहुत काम आते हैं आप और आपकी ऑडियंस के बीच में। जैसे कि अभी आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे बहुत सारे वीडियोस देखे हैं कोर्स के थ्रू, तो वो कोर्स के थ्रू वीडियो देखने के कारण आपके और मेरे बीच में एक कनेक्शन इस्टेब्लिश हो गया है, जबकि हम लोग कभी नहीं मिले हैं। हम लोगों बहुत सारे आप में से ऐसे लोग होंगे जिनकी मेरी आपसे डायरेक्ट कभी बात भी नहीं हुई है, बट फिर भी आपको लगता है कि एक कनेक्शन है, एक कनेक्टिविटी है, एक रिलेशन है, ठीक है। ये वीडियो के कारण हो पाता है, ये बहुत बड़ा एडवांटेज है। This creates a emotional connection between two people. और जब आप इमोशनली कनेक्ट हो जाते हैं तब आप डिसीजन आसानी से ले पाते हो उस पर्सन के अगेंस्ट, उस पर्सन के रिलेशन में या उस ब्रांड के रिलेशन में। इसके अलावा दोस्तों वीडियो इंगेज बहुत अच्छे से करता है उन लोगों को भी जो लोग काफ़ी लेजी होते हैं। मतलब जैसे कि अगर आपने कोई ब्लॉग कंटेंट बनाया तो उसके लिए लोगों को पढ़ना पड़ेगा, पढ़ने में एफर्ट लगता है। अगर आपने पॉडकास्ट बनाया, हालांकि पॉडकास्ट सुनना बहुत आसान होता है पर उसमें डिस्ट्रैक्शन काफ़ी होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप वीडियो कंटेंट बनाते हैं तो वीडियो कंटेंट से वो आदमी जो बहुत आलस भी कर रहा है उसको भी आप उसका अटेंशन भी ले पाते हैं और उसके पास तक भी अपना मैसेज बहुत आसानी से पहुंचा पाते हैं। सुमंत कुमार कह रहे हैं कि मुझे एक बात कहनी है, आप जो हमें सिखाते हैं वो बहुत वैल्यूबल है हमारे लिए। अगर वो व्यूअर अजीब सा कमेंट करे तो उस पर ध्यान मत दीजिए, हम चाहते हैं कि आपकी गाइडेंस हमें मिलती रहे, प्लीज़ हम सीखना चाहते हैं। Thank you Suman for this encouragement. Okay, अब एक और बेनिफिट है video marketing का कि गूगल जो है वो भी वीडियोस को पसंद करता है। यानी कि अगर अपनी वेबसाइट को आप रैंक कराना चाहते हैं या अच्छी SEO उसका इम्प्रूव करना चाहते हैं, search engine optimization point of view से इम्प्रूवमेंट लाना चाहते हैं, तो अगर आपकी वेबसाइट पे वीडियोस हैं, अगर आपके ब्लॉग्स में वीडियोस हैं, कहीं पे भी अगर आप वीडियो कंटेंट है तो उसको ज़्यादा फेवर मिलता है गूगल के तरफ से और उसको अच्छी रैंकिंग मिलती है, क्योंकि गूगल के बाद जो सेकंड दुनिया की सबसे बड़ी वेबसाइट है वो भी यूट्यूब ही है और वो एक्चुअली एक वीडियो कंटेंट वाली वेबसाइट है, ठीक है। तो गूगल बहुत ज़्यादा फेवर करता है वीडियोज़ को। उसके अलावा दोस्तों वीडियो में एक और एडवांटेज होता है कि वीडियो जब भी आप बनाते हैं, वीडियो में एक फ्री में आपको एक फैसिलिटी मिलती है कि आपका वीडियो लाइक किया जाता है, फ्री में आपका वीडियो शेयर किया जा सकता है और फ्री में आपके वीडियो पे इंगेजमेंट भी आता है। तो अगर आपका कंटेंट अच्छा चलता है और लोग अगर उसको लाइक शेयर कमेंट करने लग जाते हैं तो इससे भी आपका कंटेंट और आपके कंटेंट के साथ आपकी वैल्यूज़ और आपकी वैल्यूज़ के साथ आपकी ब्रांड वैल्यूज़ जोड़ के लोगों तक पहुंचती है और ज़्यादा लोगों तक जा पाती है, जिसका आपको फ्री में एडवांटेज मिलता है अगर आप वीडियो कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं तो। एक सेकेंड, वीडियो एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो फाइनली एक लास्ट पॉइंट है बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर वीडियो है तो वो आपको सेल्स करने में मदद करेगा। अगर वीडियो है तो वो आपको सेल्स करने में मदद करेगा, क्योंकि जो मैंने आगे जितने भी बेनिफिट्स बताए हैं वो सारे इसमें एड ऑन हो जाते हैं और अल्टीमेटली सामने वाला वो वीडियो कंटेंट से कन्विंस होके आपके प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए राज़ी हो जाता है काफ़ी आसानी से, कंपेयर टू अगर आपने उसको सिर्फ इमेज दिखाई हो, कंपेयर टू अगर आपने उसको सिर्फ टेक्स्ट दिखाया हो, कंपेयर टू अगर आपने उसको सिर्फ कुछ और चीज़ दिखाई हो, स्टेटिस्टिक्स दिखाए हो। लेकिन अगर आपने उसको वीडियोस दिखाए हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं और वीडियो के थ्रू सेल्स बढ़ती है। इसलिए तो आपने देखा होगा कि टेलीविज़न पे कितने एड्स आते हैं, क्यों इतने सालों से एड्स चल रहे हैं, because उनने कन्वर्जन लाया, उनने सेल्स दी है। अगर आप सोच के देखो कि आज से 10 साल पहले अगर टेलीविज़न एड्स से सेल्स आना कम हो रही होती तो आज की तारीख में टेलीविज़न पर एड्स आना कम हो रहे होते, ना कि बढ़ रहे होते। बल्कि आज तो आप देखो कि हॉट स्टार है तो उस पर भी बहुत सारे एड्स आते हैं, नेटफ्लिक्स है उस पर भी बहुत बहुत सारे एड्स आते हैं, MX player अगर आप चलाओगे उस पर भी बहुत सारे एड्स आते हैं, यूट्यूब चलाओगे आप उस पर भी बहुत सारे ऐड आते हैं, और सभी ऐड का फॉर्मेट जो है वीडियो है। इसका मतलब ये है कि वीडियो एक नई चीज़ मार्केट में ऐसी आई है जो कि पूरी आपकी सेल प्रोसेस को ट्रांसफॉर्म कर सकती है और उसका कन्वर्जन रेट बढ़ा सकती है, बढ़ा रही है जब भी बहुत ज़्यादा लोग इसका इस्तेमाल कर पा रहे हैं।
ओके, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आए हैं। एक संदीप वर्मा ने क्वेश्चन पूछा है, sir how to select niche for digital marketing agency. बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। मैं इसमें आपको कहूँगा कि आप निश तब सिलेक्ट कर सकते हैं, इस तरीके से सिलेक्ट कीजिए जिस जिस चीज़ में आपको ऑलरेडी थोड़ा सा अनुभव हो, है ना। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि मैं एजुकेशन सेक्टर में हूँ बहुत शुरू से। पहले मैं टीचर भी था, फिर टीचर रहने के बाद मैं जो डिजिटल मार्केटिंग का जो मैंने करियर शुरू किया वो भी मैंने एजुकेशन सेक्टर या एजुकेशन फर्म के अंदर ही शुरू किया, ठीक है। तो वो जो पूरी साइकोलॉजी होती है कि क्या सेल्स है, क्या आपका कस्टमर है, कस्टमर जो आपका है मतलब हमारा जो कस्टमर बेसिकली जो स्टूडेंट है उसकी क्या साइकोलॉजी होती है, उसकी क्या अंडरस्टैंडिंग होती है, वो किन चीज़ों को लेके एक्साइटेड है, वो किन चीज़ों को लेके डिप्रेस्ड है, ये सारी जब बहुत अच्छे से अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है तो आप उस निश में बहुत अच्छे से काम कर पाते हैं। तो इन शॉर्ट मैं आपको ये कह रहा हूँ कि जिस चीज़ का आपको पहले से ही ज़्यादा अच्छे से आइडिया हो या आपको ज़्यादा उससे एक्सपोजर मिला हुआ है, उस निश को आप चूज़ करेंगे तो आपका जो डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी वो अच्छा चलेगा। क्यों? क्योंकि जो आपका क्लाइंट आएगा, आप अपने क्लाइंट की प्रॉब्लम्स को और अपने क्लाइंट के ड्रीम्स को, दोनों को आप समझ पाएंगे। जब आप अपने क्लाइंट की प्रॉब्लम्स को समझ के उसको उसकी ड्रीम तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे या ले जा पाएंगे तो आपका क्लाइंट आपसे बहुत खुश होएगा। और ये अंडरस्टैंडिंग तब आएगी जब आपने उस फील्ड में ऑलरेडी काम किया है, तो आप बहुत अच्छे से उसको अपने क्लाइंट को समझ पाएंगे। ओके, यहाँ विशांत का एक क्वेश्चन आ रहा है, sir just tell me in simple form from video till purchase journey, customer purchase journey in FB ads. Okay Vishant, वैसे तो ये हम कल के कोर्स में भी डिस्कस करेंगे, कल सॉरी मंडे के दिन हमारा ऑडियंस फाइंडर वर्कशॉप शुरू होने वाली है। 5 डेज़ की वर्कशॉप है हमारी ऑडियंस फाइंडर, जिसमें हम सीखेंगे कि video marketing तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन video marketing का क्या यूज़ करें, कैसे यूज़ करें कि हम उसको शुरुआत, जो कि विशांत कह रहा अवेयरनेस स्टेज से हम उसको परचेज स्टेज तक ला पाएँ, ठीक है। कैसे हम वो कड़ी जोड़ें कि वो अल्टीमेटली हमारा कोई प्रोडक्ट खरीद ले, और कैसे हम उसको पहले ट्रस्ट बिल्ड करें, क्रेडिबिलिटी बिल्ड करें और फिर उसको इतना इम्प्रेस कर ले, फ़ैन बना लें कि वो हमारा परचेस कर ले, कोई प्रोडक्ट खरीद ले। तो ये जो पूरा वीडियो फनल होती है किस तरीके से काम करती है, इसको हम समझेंगे। आप में से भी अगर कोई लोग अगर वीडियो फनल किस तरीके से यूज़ किया जा सकता है, कैसे एक राइट लेज़र टारगेट ऑडियंस तक पहुंचा जा सकता है जानना चाहते हैं, तो आप ऑडियंस फाइंडर वर्कशॉप को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि मंडे से शुरू होने वाली है। खैर नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि निशांत वर्मा ने पूछा कि अगर मुझे कोई पेज को रैंक में लाना है तो क्या करें। तो देखिए निशांत, इसमें तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, SEO के बारे में आपको काफ़ी कुछ बताया हुआ है, लेकिन मैं फिर से आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताना चाहूँगा।
कि जब आप रैंकिंग की बात कर रहे हैं और अगर आपको कुछ भी आइडिया नहीं है कि क्या करें, तो आप मोज MOZ Moz, ठीक है, और बैकलिंक को BACKLINKO backlink को, इन दोनों की वेबसाइट पे आप SEO से रिलेटेड आर्टिकल्स को पढ़ें, या जो आपने क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है बस यही सेम क्वेश्चन आप वहाँ पे लिखें और उसके आगे स्पेस देके मोज लगा दे गूगल पे और फिर एंटर मारे, या तो फिर स्पेस लगा के आप बैकलिंक को लगा दें और एंटर मारें, आपको उससे रिलेटेड आर्टिकल मिलेंगे जिसमें आपको बताया जाएगा कि कैसे आप बैकलिंक्स क्रिएट कर सकते हैं, कैसे आप ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हैं, ऑफ पेज ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हैं, ताकि आपकी वेबसाइट की रैंक इंप्रूव हो सके। ओके, इस्माइल सरकार ने पूछा है कि सर FB add में how to coupon code add Amazon e com. ये आपका क्वेश्चन थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन थोड़ा सा और डिटेल में अगर इस्माइल आप अपना क्वेश्चन लिख दे तो बहुत अच्छा होगा। एक सेकेंड, ये क्या पूरी स्क्रीन पे टेक्स्ट आ रहा है क्या? सूर्य ने पूछा है सर किसी अपडेटेड ब्लॉग को SEO, updated blog का SEO कर सकते हैं क्या? कर सकते हैं, अपडेटेड ब्लॉग का भी SEO कर सकते हैं, ठीक है। निशांत ने बोला है। ओके, हम थोड़ा सा और क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं। संदीप का क्वेश्चन डिस्कस हो गया है, निश वाला। अमलन नाथ ने क्वेश्चन पूछा है कि how a beginner with digital marketing knowledge can further proceed a career in digital marketing agency. Okay, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक बिगनर जो है उसने डिजिटल मार्केटिंग सीखा है, अब वो अपने करियर को डिजिटल मार्केटिंग इंडस्ट्री में कैसे परस्यू करे। तो देखो, आपने सीखा है पर क्या आपने किया है? ठीक है, अगर आपने सीखा है और किया नहीं है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अब दूसरी चीज़, कैसे परस्यू करें? <clears throat> Pursue करने के तीन बेसिक रास्ते मैं आपको बताता हूँ। एक तरीका कि आप अपने किसी जान पहचान वाले का या जाके ढूंढ के किसी का काम शुरू कर दे लेके, ठीक है, कि भाई मेरे को आता है, मैं आपके लिए काम कर सकता हूँ, वो आप पे ट्रस्ट नहीं करेगा तो आप उसको लो रेट में या उसको बोल दे कि ठीक है आप 15 दिन में आपके लिए फ्री में काम कर दूंगा, या 20 दिन आपके लिए, या एक महीने में आपके लिए फ्री में काम करूंगा। अगर आपको सही लगता है तो पैसे देना, अगर आपको सही नहीं लगता है तो पैसे मत देना, ठीक है। इस तरीके से आपको एक क्लाइंट मिल जाएगा, 99% वो आपको फिर पैसे देगा अगर आपने काम अच्छा किया तो।
ये हुआ फ्रीलांसर तरीका। दूसरा होता है कि आप किसी डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी में जाके ज्वाइन कर लें। अब वो लोग भी बोलेंगे कि भाई हमारे यहाँ तो बहुत सारे क्लाइंट हैं इतने सारे, और तुम अभी एकदम नए नए आए हो, तुमको एक्सपीरियंस नहीं है, तो कैसे हम काम करेंगे, ठीक है। तो उनके यहाँ बोलो कि साहब आप हमें 4-5 हज़ार रुपये दे दो, या इंटर्नशिप के नाम पे हमको रख लो, या हमको फ्री में रख लो, लेकिन आप उसमें 1 महीना 2 महीना काम करोगे आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी। या तो वही आपको 15-20 हज़ार रुपये देने लग जाएगा, या तो आप किसी और डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी में बाद में अप्लाई कर सकते हो। तो इस तरीके से आप डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी अगर कोई ज्वाइन कर लेते हो तो वहाँ से भी आपको एक्सपोजर मिल जाएगा। तीसरा तरीका ये है कि ना फ्रीलांसिंग ना डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी, ऐसे बहुत सारे बिजनेसेस होते हैं जिनको डिजिटल मार्केटर्स की ज़रूरत होती है, ठीक है, और उनके पास इतना फंड नहीं होता कि शायद वो डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी वालों को 15-20 हज़ार 25 हज़ार रुपये दे पाएँ। वो चाहते हैं कि कोई 5,000 10,000 15,000 12,000 रुपये में हमारे यहाँ हमारे ऑफिस में बैठ के हमारा काम करे, और शायद सिर्फ एक आधी काम नहीं, यानी कि सिर्फ सोशल मीडिया नहीं, वो सोशल मीडिया भी करे, वो गूगल एड्स भी चलाए, वो फेसबुक एड्स भी चलाए, वो SEO भी करे, क्योंकि क्लाइंट को भी इतनी समझ नहीं होती, तो वो चाहता है कि हमको कम में बहुत कुछ मिल जाए, और आपको भी इतनी ज़्यादा समझ नहीं है, तो अभी आपको जितना जो जैसा मौका मिल जाए वैसे मौके को आपको अपनाना चाहिए और चीज़ों को सीखना चाहिए, क्योंकि अभी आप भी क्लियर नहीं हो कि आप किस में ज़्यादा इंटरेस्टेड हो और किस में नहीं हो, ठीक है। तो जब आप करोगे तभी आपको क्लियरिटी आएगी कि आप किस में ज़्यादा इंटरेस्टेड हो। इसलिए तीन बेसिक मौके, तीन बेसिक अपॉर्चुनिटी होती है, या तो आप किसी जान पहचान वाले का काम ले लो, या किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाके उनसे बात करो, अपना रिज्यूम ले जाके कि आपको डिजिटल मार्केटिंग की ज़रूरत है क्या, सैलरी का एडजस्टमेंट करके, या तो आप किसी एजेंसी में जाके जो है इंटर्नशिप के टाइप से आप अपना काम शुरू कर सकते हैं। जोगेंद्र मसराम का क्वेश्चन है कि क्या आपने कोई स्पेशल डिग्री करी है डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर? तो जोगेंद्र, मैंने कोई स्पेशल डिग्री नहीं करी है डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर, और वैसे देखा जाए तो डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर कोई स्पेशल डिग्री करने की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है भी नहीं, ठीक है। डिजिटल मार्केटिंग जो है बेसिकली एक रिजल्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम होता है, मतलब एक ऐसा प्रोफेशन है जिसमें रिजल्ट आना चाहिए। मतलब अगर आप SEO कर रहे हो तो आपकी वेबसाइट की रैंक बढ़नी चाहिए, अगर आप एड्स चला रहे हो तो आपकी कोई सेल्स होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप सोशल मीडिया पे अगर पोस्टिंग कर रहे हो तो रीच बढ़नी चाहिए, फॉलोअर्स बढ़ने चाहिए, इंगेजमेंट बढ़ना चाहिए, मतलब तीनों सेक्टर में कुछ ना कुछ बढ़ना चाहिए। अब अगर आपने डिग्री करी है या नहीं करी है, अगर आप ये तीनों में से कोई भी काम कर रहे हो, चीज़ें बढ़ नहीं रही हैं, तो आप निकाल दिए जाओगे, या तो आप कहलाओगे कि आप बेकार काम कर रहे हो। और अगर आपने डिग्री नहीं करी है लेकिन अगर आप किसी का एड्स चला रहे हो और उसको सेल्स मिल रही है, वो आपके साथ ही कंटिन्यू करेगा, वो आपको बोलेगा आप बहुत अच्छा काम करते हो, आप मेरा एक फ्रेंड है उसका ये दूसरा बिजनेस है, आप उसका भी काम करो, आप उसका भी काम करो। सो आपकी डिग्री की बात ज़्यादा नहीं होती, यहाँ पे बात होती है कि क्या आप रिजल्ट ला सकते हो। अब रिजल्ट कैसे आप ला पाओगे? दो चीज़ों से, आपका नॉलेज बहुत क्लियर होना चाहिए और दूसरा डिजिटल मार्केटिंग में प्रैक्टिस की बहुत इंपॉर्टेंस होती है। तो अगर आपने नॉलेज लिया है, जैसे मैं आपको नॉलेज दे रहा हूँ, लेकिन अगर आप किसी का काम लेके या प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, ठीक है, खुद को चैलेंज नहीं दे रहे हैं, तो फिर आप रिजल्ट नहीं ला पाएंगे। तो प्रैक्टिस और नॉलेज दोनों का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है।
यहाँ पे अमित का क्वेश्चन आ रहा है, robot.txt क्या रोल होता है SEO में? अरे ये वाला थोड़ा सा मेरे को अभी समझाने में डिफ़िकल्ट हो जाएगा अमित, इसको बेटर होगा कि आप गूगल पे लिख के समझें, या तो फिर मैं आपको इसको थोड़ा सा डिटेल में बाद में समझाता हूँ। robot.txt basically तो इसमें साइट मैप वगैरह बनता है, लेकिन मेरे को बहुत ज़्यादा डिटेल में पता नहीं है। दौलत अली का कमेंट आया, love you sir, love you too Daulat Ali. मैंने आपके बाकी भी कमेंट्स देखे हैं, अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि सर ने रिप्लाई नहीं किया या मेरे कमेंट नहीं देखे हैं, तो मैंने आपके कमेंट्स देखे हैं। सूर्या का ओके, नीचे एक और क्वेश्चन आया, संदीप वर्मा का क्वेश्चन आया है कि इंस्टाग्राम पेज के ज़ीरो से कैसे ग्रो करें और डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड कंटेंट हम कुछ भी डाल सकते हैं, या फिर डिजिटल मार्केटिंग में भी जैसे अगर FB Insta ads niche select करता हूँ उसी से रिलेटेड कंटेंट पोस्ट करूँ। देखो संदीप, अगर आप निश सेलेक्ट कर लोगे तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। अगर आप निश सेलेक्ट कर लोगे तो यही बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि <clears throat> अगर हम निश नहीं रखते हैं तो फिर हमारा कंपटीशन बहुत बढ़ जाता है, हम बहुत जनरलाइज हो जाते हैं और फिर हम बहुत ज़्यादा डीप लेवल की बात भी नहीं कर पाते। लेकिन अगर आप इंस्टाग्राम एड्स या फेसबुक एड्स या यूट्यूब एड्स या यूट्यूब वीडियो या youtube marketing या गूगल एड्स या गूगल मार्केटिंग या गूगल से लीड्स लाना या फेसबुक से लीड्स लाना, इंस्टाग्राम से लीड्स लाना या SEO करना या सिर्फ ऑफ पेज या सिर्फ ऑन पेज या सिर्फ बैकलिंक, कोई भी एक सेक्टर छोटा वाला चूज़ करोगे तो आप उसमें ज़्यादा गहरे जा पाओगे। जब आप ज़्यादा गहरे जा पाओगे तो आपकी वैल्यू मार्केट में ज़्यादा बढ़ सकती है। ओके, I think आपको आपकी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दिख रहा होगा, would you like to have live practice session of for Facebook ads. मेरे क्वेश्चन पूछने का मतलब है कि क्या मैं आपके लिए 5 दिन, 6 दिन, 10 दिन का लाइव सेशन या कोई ऐसा 5 लिमिटेड डेज का सेशन कंडक्ट करूं जिसमें मैं पूरा आपको फेसबुक एड्स समझाऊं स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, या जितना आपको ज़रूरी होता है, जितना मतलब जैसे अगर आपने वीडियोस वगैरह देखे हैं तो वीडियोस से ज़्यादा डिटेल में जैसे अभी हम लाइव कर रहे हैं इस तरीके से आपका पर्सनल सेशन लूँ, मतलब personal session in the sense कि एक क्लास जैसा, ठीक है। अगर ऐसा सेशन करवाने में अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो आप इसमें यस या नो पे रिप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Would you like to have live practice session for Facebook ads, है ना, क्योंकि मैंने ऐसा बहुत ज़्यादा फील किया है कि वीडियोस देखने के बाद भी जब आप लोग करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो आप लोगों को समझ में नहीं आती हैं, और फिर आप लोगों के मेरे पास व्हाट्सएप मैसेज आते हैं। हालांकि आप मुझे कभी भी व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपके व्हाट्सएप करने का कोई टाइमिंग ज़रूरी नहीं है, आप किसी भी समय आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। मेरा नंबर आप सभी को पता होगा, नहीं पता है तो मेरे पेज पे मेरा नंबर है, आप वहाँ से मैसेज कर सकते हैं मुझे, और जिसका रिप्लाई जब भी मुझे फुर्सत मिलती है मैं आपको रिप्लाई करता हूँ। अगर आपको मेरे से बात करनी है तो आप मुझे व्हाट्सएप में कर सकते हैं कि sir I want to talk to you on call, ठीक है। हम दोनों म्यूचुअली टाइम फिक्स करके कि जब मैं फ्री हूँ उस समय मैं आपके साथ कॉल पे बात भी कर सकता हूँ, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। सर आपसे बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, आपके बहुत करीब है, आपकी सारी समस्याओं में आपके साथ हैं, ठीक है। ये एक क्वेश्चन था। उसके अलावा एक क्वेश्चन आ रहा है अमन अपूर्वा का। ओके, अमन अपूर्वा ने क्वेश्चन पूछा है कि business manager ad account and client से कैसे एक्सेस लेना है वो क्लियर कर देना प्लीज़। अब देखो ये क्वेश्चन है ना बहुत बार आया है, बहुत सारे लोग ऐसा पूछते हैं कि सर मैंने फेसबुक एड्स मैनेजर, मेरे को क्लाइंट का एक्सेस चाहिए, मैं क्लाइंट्स को बता रहा हूँ पर वो मेरे को एक्सेस नहीं दे पा रहे हैं, या मैं उनका एक्सेस नहीं ले पा रहा हूँ, या आप बिजनेस मैनेजर आपने बनाया, अब आप बिजनेस मैनेजर से क्लाइंट का एक्सेस नहीं ले पा रहे हैं। तो आप है ना ऐसा करो, आप खुद ही दो बिजनेस मैनेजर बनाओ, आप खुद ही दो फेसबुक एड्स अकाउंट बनाओ। नहीं बन रहे तो आप अपने दोस्त का अकाउंट खोलो दूसरे पीसी में, ठीक है। एक एक स्टेप का वीडियो बनाओ कि बिजनेस मैनेजर में एक्सेस कैसे दे रहे हैं, ठीक है। आपको खुद के बिजनेस मैनेजर में तो एक्सेस देते लेते बन जाता है कि हाँ यहाँ पे ऐड पीपल की बटन दबा दी, मेरे वीडियो में भी दिया हुआ है ऐड पीपल की बटन दबा दी, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पे होती है जब आप यहाँ पे बैठे हो और आपको किसी और दूसरे शहर में कोई आदमी उसके बिजनेस मैनेजर का एक्सेस आपको उससे इधर लेना है, है ना। फिर आप उसको बोलते हो कि सर यहाँ पे जाओ वहाँ पे जाओ, आपको भी क्लियर नहीं है कि वो कहाँ पे जा रहा है कहाँ पे नहीं जा रहा है, ठीक है। तो स्क्रीन शेयर करवाओ, स्क्रीन शेयर करने के अलावा आप उसको पूरा एक डिटेल ट्यूटोरियल वीडियो बना लो कि भाई एक्सेस कैसे देते हैं, आपको बार बार ज़रूरत पड़ रही ना, आप एक ट्यूटोरियल वीडियो बना लो कि एक्सेस कैसे देते हैं, कौन कौन सी चीज़ों का एक्सेस आपको लग रहा है, वो पूरा आप अपना यहीं पे बैठ कर रिकॉर्ड कर लो आपके ही जगह पे, ठीक है। और फिर सबसे पहले अपने क्लाइंट को वो वीडियो भेजो और उसको बोलो कि सर जैसा जैसा इसमें इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है बिल्कुल वैसा वैसा ही आप स्टेप फॉलो करोगे तो आप मेरे को एक्सेस दे पाओगे। एक और क्वेश्चन है जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
एक क्वेश्चन है, क्या youtube marketing पे कोर्स करना चाहते हैं आप? कई लोगों के क्वेश्चन आ रहे थे कि sir video marketing sir YouTube पे कैसे करना है, यूडीमी में जो कोर्स है उसमें यूट्यूब पे एड्स चलाना बताया हुआ है, लेकिन यूट्यूब चैनल पे वीडियो बनाना, वीडियो बना के उसको कैसे ऑप्टिमाइज़ करना है, एसईओ कैसे करना है, थंबनेल कैसे बनाना है, एनालिटिक्स में कौन सी चीज़ों को ध्यान देना है, क्या टॉपिक चूज़ करें कि लोग हमारा वीडियो ज़्यादा देखें, कैसे हमारा वीडियो ज़्यादा शेयरेबल बने, ठीक है, कैसे हमारा चैनल ज़्यादा ग्रो करे, क्या मुझे यूट्यूब चैनल पे काम करना चाहिए भी कि नहीं चाहिए, उसमें पॉजिटिविटी कितनी है, क्या सा फ्यूचर नज़र आ रहा है, इतना कॉम्पिटिशन होते हुए भी क्या हम यूट्यूब में आगे ग्रो कर सकते हैं। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं इसलिए कई लोग मेरे से पूछते हैं। तो इसलिए मैं आपसे एक पोल का रिजल्ट लेना चाहता हूँ कि क्या youtube marketing पे कोर्स करना चाहते हैं आप लोग, तो उस हिसाब से हम कोई youtube marketing से रिलेटेड कोर्स भी लॉन्च ऐसा कर सकते हैं, मतलब आप और मैं जैसे हम लोग अभी बात कर रहे हैं इस तरीके से हम डिस्कशन कर सकते हैं। तो अगर और कोई रिप्लाई करना चाहता हो ये इसमें पोल में, तो यहाँ पोल में रिप्लाई कर सकता है। फिर मैं आपके सामने इसका रिजल्ट डिक्लेयर कर देता हूँ। ओके, यहाँ पे पोल आया होगा, I hope सभी लोगों ने रिप्लाई कर दिया है पोल के ऊपर। ओके, तो काफ़ी ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड हैं कि youtube marketing पे कोर्स किया जाना चाहिए। अशफाक शरीफ ने रिप्लाई दिया है अमित को कि robot.txt का मतलब है वो फाइल जो क्रॉलर नहीं क्रॉल कर सकता। ओके, तो भाई जो क्रॉलर, जो गूगल का क्रॉलर होता है जो आके चेक करता है आपकी वेबसाइट, उसको अगर वो क्रॉल नहीं कर पाता है तो उस फाइल को हम robot.txt कहते हैं। ब्यास देव साहू ने बोला I am interested. Ashfaq का रिप्लाई है। सूर्या सिंह का रिप्लाई आया है, love you sir, love you too Surya. ठीक है, जयेश वशिंत, बिना पैसे खर्च करे प्रैक्टिस कैसे करें? अरे एड्स के बिना पैसे खर्च करे प्रैक्टिस नहीं कर सकते एड्स। हाँ, मतलब अगर आप कहीं जॉब करते हो, अगर आप किसी के लिए काम कर रहे हो और वो उसके पैसे के लिए एड्स चलवा रहा है और वो आप पर ट्रस्ट कर रहा है, ठीक है, तो आप उसका पैसा खर्च करके प्रैक्टिस कर सकते हो, उसका पैसा खर्च करके प्रैक्टिस कर सकते हो। लेकिन किसी का तो पैसा लगेगा तभी एड्स की प्रैक्टिस होती, बिना पैसा खर्च किए तो एड्स की प्रैक्टिस नहीं होती। अशफाक शरीफ बोल रहे हैं कि sir I have a question, I want to talk to you. Ashfaq, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे और हम कॉल का टाइमिंग डिसाइड करके हम कॉल पे बात कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, इसके अलावा काफ़ी क्वेश्चन आ गए हैं और your life will be sure. Okay, तो इसके अलावा आज का हम इससे ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, ऑलरेडी हमको 40 मिनट हो गए हैं। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि नेक्स्ट टाइम अगर हम Next time अगर हम फिर से सेशन करें तो कौन से टॉपिक पे आप डिस्कशन देखना चाहते हैं? तो ये क्वेश्चन मैंने पब्लिश किया है, अगर आपको दिख रहा है तो आप इसका रिप्लाई कीजिएगा, ठीक है। अगर आपको एक क्वेश्चन दिख रहा हो आपकी स्क्रीन पे कहीं तो आप उसका रिप्लाई कीजिएगा कि अगर अगली बार अगर हम ये लाइव रखते हैं तो कौन से टॉपिक्स हैं। जैसे कि आज हमने video marketing कवर किया, हालांकि मेरी प्लानिंग ऐसी चल रही है कि नेक्स्ट में मैं आपको video marketing से ही रिलेटेड कुछ और चीज़ें बताऊंगा, ठीक है, कैसे क्या करना है। लेकिन एक क्वेश्चन का आप मुझे रिप्लाई कीजिए, which topic you want to be discussed in the next live session, ठीक है। तो उस हिसाब से हम आगे और अच्छी अच्छी प्लानिंग कर सकते हैं। अब आपके लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, आपको एक मैं बहुत अच्छी चीज़ बताना चाह रहा हूँ कि आज का जो टॉपिक था video marketing, video marketing से रिलेटेड टूल्स, क्या क्या टूल्स हो सकते हैं। वीडियो एडिटिंग करने के टूल्स हो सकते हैं, ठीक है, साउंड एडिटिंग करने के टूल्स हो सकते हैं, और आपका जो है एनिमेशन बनाने के टूल्स हो सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा आपने जब पूरा वीडियो बना दिया तो उसको कहीं रखना पड़ेगा आपको ऑनलाइन, उसके टूल्स हो सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन रख के किसी को बेचना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, एड्स चलाना चाहते हैं, उसके टूल्स हो सकते हैं। तो इस तरीके से काफ़ी टूल्स होते हैं। तो अगर आपको ये टूल्स की लिस्ट चाहिए, मैं आपको लिस्ट बताता हूँ पहले। देखो, मैं पहले आपको लिस्ट बताता हूँ, कैसे बताऊँगा मैं आपको लिस्ट। मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करता हूँ, ठीक है। नहीं, स्क्रीन शेयर का अभी मेरे पास ऑप्शन है नहीं, ठीक है, तो स्क्रीन मैं नहीं शेयर कर रहा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि लगभग 20 से 30 ऐसे टूल्स और ऐसे लिंक्स हैं मेरे पास, अभी लिस्ट बनी हुई है, जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जो कि अगर आप video marketing करते हैं, वीडियो एडिटिंग करते हैं, वीडियो प्रोडक्शन करते हैं, मार्केटिंग से रिलेटेड, जैसे कि जस्ट तो बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल काम करता है तो उसकी बात नहीं कर रहा, लेकिन सभी लोग इतने प्रोफेशनल लेवल पे वीडियोस के काम नहीं कर रहे, तो उन लोगों के लिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं, ठीक है। आपको फ्री साउंड कहाँ से मिल सकता है, आपको फ्री इमेजेस कहाँ से मिल सकती है, आपको फ्री वीडियोस कहाँ से मिल सकते हैं, ठीक है। आप उन सबको कंपाइल कैसे कर सकते हैं, आप उन सबको होस्ट कैसे कर सकते हैं, आप उन सबको मार्केट कैसे कर सकते हैं। तो ये सारी लिस्ट अगर आपको चाहिए तो आपको सिर्फ एक ही काम करना है, आपको सिर्फ एक ही काम करना है। मैं आपको यहाँ पे एक लिंक देता हूँ, ठीक है। उस लिंक पे आपको मैसेज करना है video marketing. क्या लिखना है आपको मैसेज में? आपको मैसेज में लिखना है केवल video marketing आपको लिखना है। आप मुझे डीएम करेंगे मेरे पेज पे तो आपको ऑटोमेटिकली वो लिंक मिल जाएगी जिसमें सारे link, important link, important tools के नाम दिए हुए हैं, ठीक है। आप मुझे मैसेज कैसे कर सकते हैं? वैसे तो आपको सभी को पता है कि मुझे मैसेज कैसे करना है। यहाँ पे मैंने लिंक डाल दी है मेरे मैसेज सेक्शन की। आप इस मैसेज पे जाके आपको केवल लिखना है, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ Just type video marketing, आपको केवल video marketing लिख के मेरे मैसेज में अंदर जाके आपको video marketing लिखना है, ठीक है, और आपको जो है पूरी लिंक मिल जाएगी। अमल ने पूछा है व्हाट्सएप कर सकते हैं क्या लिंक? लिंक हाँ, मैं आपको व्हाट्सएप ड्रॉप करता हूँ, लेकिन अभी नहीं हो पाएगा, थोड़ी देर में हो जाएगा ड्रॉप, ठीक है। तो मैं आपको लिंक, एक्चुअली लिंक मेरे मैसेज सेक्शन की, मेरे फेसबुक पेज पे जो मैसेज की बटन होती है उसी की लिंक है, उस लिंक के अंदर जाके आपको video marketing लिखना है बस, ठीक है। बाकी मैंने सब वहाँ पे सेट कर रखा है, आप जैसे ही जाके video marketing लिखोगे और आपको रिप्लाई में पूरी लिंक की लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। तो बहुत आसानी से आपके पास पूरी लिस्ट आ जाएगी, आप उसको रख सकते हैं। नहीं तो मैं आपको देखता हूँ, मैं आपको व्हाट्सएप भी कर दूंगा उसकी लिंक, ठीक है। तो ये हो गया। तो हम आज का सेशन यहाँ पे ख़त्म करते हैं। आपसे मैंने कुछ क्वेश्चन पूछा था, उस क्वेश्चन का कुछ रिप्लाई आया होगा क्या, देखते हैं, ठीक है। काफ़ी 14 लोगों ने रिप्लाई किया है, ठीक है। अगर किसी का रिप्लाई बाकी है तो प्लीज़ इसमें यहाँ पे रिप्लाई कर दें, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा आपके और मेरे लिए आगे के सेशंस को और इम्पोर्टेंट बनाने के लिए और इफ़ेक्टिव बनाने के लिए। Thank you so much. और आज का सेशन अगर कैसा लगा आपको, आज का सेशन कैसा लगा आपको, बस वो और थोड़ा यहाँ पे कमेंट में लिख दो तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि आज ये क्लिक नहीं हो रहा है क्या? हाँ, वो क्लिक इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि मैंने उसको, चलो मैं फिर से ओपन करता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन ओपन, हाँ क्वेश्चन फिर से अभी क्लिक कर सकते हो कुछ, ठीक है। किसी ने अगर क्वेश्चन का अभी तक रिप्लाई नहीं किया है तो वो अभी भी रिप्लाई कर सकते हैं। ओके सर, मैंने कर दिया reply sir, thank you thank you, ठीक है। कुछ सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने मेरा आज का लाइव ज्वाइन किया। 45 मिनट हमने बहुत अच्छे से स्पेंड किए और I hope आपको कुछ अच्छी चीज़ें जानने को मिली होंगी। आगे मैं आपसे और ज़्यादा अच्छी चीज़ें शेयर करना चाहूँगा और आप मुझे आपकी सारी प्रॉब्लम बताओ, आपको जो भी प्रॉब्लम आती है आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करो, आप यहाँ पे मुझे कमेंट कर दो, आप मुझे मेरे फेसबुक पेज पे मैसेज कर दो। आपको लगे कि बहुत दिक्कत आ रही है आप मुझे कॉल लगा के बात करो, मैं हूँ आपके लिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपसे बात करूंगा, आपकी बात को समझूंगा, जो मेरे को सही लगेगा वो मैं आपको समाधान भी बताऊंगा। आप हेजिटेट मत करो, आप मेरे साथ कनेक्ट हो जाओ। Digital Marketing में बूम तो है, लेकिन हमारा आज के देश का युवा फिर भी इतना स्ट्रगल क्यों कर रहा है, ठीक है। तो वो ब्रिज, वो गैप को पूरा करना है मुझे, ठीक है। आप लोगों को एक स्टेबल जॉब, एक स्टेबल सैलरी, एक स्टेबल करियर पे पहुंचाना मेरा मिशन है। तो लोग Digital Marketing सिखा दे रहे हैं और उसके बाद ध्यान नहीं दे पा रहे हैं बच्चों पे।
मैं उस गैप के लिए काम करना चाहता हूँ कि डिजिटल मार्केटिंग तो मैं सिखा दे रहा हूँ, लेकिन वहाँ से लेकर जॉब तक की जो समस्याएं आ रही हैं, आपका कोई भाई नहीं है, आपका जो डिजिटल मार्केटिंग में हूँ मैं हूँ आपके लिए, ठीक है। आपका सीनियर हूँ मैं, आपका भाई हूँ मैं, आपका दोस्त हूँ मैं। आपको जो दिक्कत है बात करो मेरे से, ठीक है। आपको जो दिक्कत हो मुझे व्हाट्सएप करो, मुझे फेसबुक पे मैसेज करो, अपन डिस्कस करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आज का सेशन आपको कैसा लगा आप यहाँ पे कमेंट में लिख सकते हैं। और आज का सेशन बहुत अच्छा रहा, मुझे बहुत अच्छा लगा। लेकिन अब हम इसको सेशन को ख़त्म करते हैं और मैं क्वेश्चन वाला कार्ड क्लोज़ कर देता हूँ और मैं यहाँ से स्ट्रीम बंद कर रहा हूँ। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा, एक और चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, कल सुबह डाउट सॉल्विंग सेशन है। डाउट सॉल्विंग सेशन की लिंक आपको मिल गई, सुबह नोटिफिकेशन आ जाएगा। कल सुबह 10 बजे इंडियन टाइम के हिसाब से, 10:30 बजे पाकिस्तान में, 9:45 बजे नेपाल में और 9:30 बजे बांग्लादेश में डाउट सॉल्विंग सेशन शुरू होएगा, जो कि जूम पे रहेगा, जिसमें आप और मैं साथ में डिस्कस कर सकते हैं। आपके कोई डाउट्स होंगे उस पर हम बात करेंगे। जैसे कि आज मैंने ज़्यादा डाउट्स लिए नहीं हैं, आज मैंने अपनी तरफ से कुछ बातें कही हैं, कल आपके डाउट्स को समझ के उनके ऊपर बात की जाएगी, ठीक है। तो मैं यहाँ से स्ट्रीम को बंद कर रहा हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद इस लाइव को ज्वाइन करने का। Good night.